अगर आपको ये सारी बातें नहीं पता है तो आपके डॉग के साथ भी ये सारी चीज़ें हो सकती है। आपके डॉग के आगे के दो पैर भी जैसे बैंड हो सकते हैं, डाउन हो सकते हैं, मुड़ सकते हैं और जो पीछे के पैर भी जो है बैंड हो सकते हैं यानी मुड़ सकते हैं। तो आपको ज़रूर से ध्यान रखना है कि डॉग की Leg Bending क्यों होती है। बहुत सारे डॉग ऑनर क्या करते हैं कि ये चीज़ को एकदम हल्के में लेते हैं, उनको पता नहीं होता और वो इग्नोर कर देते हैं। फिर कुछ समय बाद उनको रियलाइज़ होता है कि भाई ये जो हमने किया वो काफ़ी गलत किया, अब हमारे डॉग के पैर जो है आगे से मुड़ रहे हैं, बीच बीच में से बैंड हो रहे हैं, तो फिर वो फिर वो तरीका ढूंढते कि इसे कैसे ठीक किया जाए। बट अगर आपको पहले से पता हो कि ये सारी चीज़ें क्यों होती है, कैसे होता है, तो आपके डॉग के लाइफ टाइम आपके डॉग के जो पैर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे रहेंगे, वो कभी भी Leg Bending उनका नहीं होगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखना और किसी और के साथ ज़रूर से शेयर करना ताकि उनके काम आ सके। और नए हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर से करना। तो मैं एक एक करके जैसे प्रॉब्लम और उसका solution आपको बताते जाता हूँ, तो आप ज़रूर से लास्ट तक देखना। ऐसा नहीं कि अगर आप न्यू पपी लेते हो तो उसको नहीं होगा, अगर जैसे न्यू पपी लाते हो उसका एज जो है वो वन मंथ है तो भी उसको जो है Leg Bending की प्रॉब्लम हो सकती है। और अगर आपके डॉग की एज जो है टू ईयर थ्री ईयर हो तो भी उसको Leg Bending की प्रॉब्लम हो सकती है। ऐसा नहीं कि कुछ दिन हो गए तो हमें हमारे डॉग के साथ ऐसा नहीं हो सकता। आपकी अगर कुछ भी लापरवाही करोगे तो वो डॉग को जो है उसका जो Leg Bending जो प्रॉब्लम चालू हो सकता है। तो सबसे पहले जो है विटामिन कैल्शियम की कमी के कारण डॉग के बॉडी में काफ़ी ज़्यादा ये देखा जाता है कि उसका जो डाइट है प्रॉपर उसको नहीं दे रहे हो, आपको उसको खाने को अच्छा न्यूट्रिशन वाला कैल्शियम वाला नहीं दे रहे हो, तो उसके कारण जो Leg Bending की प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आपको अपने डॉग को ऐसा लग रहा है कि कुछ भी खाने के अंदर कैल्शियम विटामिन नहीं है तो उसके लिए आप सिरप या कैल्शियम वाली जो टैबलेट आती है वो ला के आप दे सकते हो, जिसके कारण उसको कैल्शियम विटामिन की कमी है वो दूर हो जाएगी। उसके लिए आप अपने डॉक्टर की राय ले सकते हो, वेट की राय ले सकते हैं कि उसको कैल्शियम न्यूट्रिशन के लिए कौन सी गोलियाँ या फिर सिरप दिया जाए, जिसके कारण उसकी न्यूट्रिशन की जो मात्रा है वो ऑटोमेटिक पूरी हो जाए और डॉग को Leg Bending या फिर अदर कोई प्रॉब्लम ना हो। जो नेक्स्ट रीज़न होता है वो है कि आप अगर आपके डॉग को एक ही जगह पे बांध के रखते हो, जैसे कि सुबह से लेकर शाम तक वो एक ही जगह पे रहता है, उतने में खाता है उतने में बैठता है, तो वो ठीक बात नहीं है। आपके डॉग को आप घर में खुला छोड़ दो, अच्छे से उसको फ्रीडम देनी चाहिए, जैसे वॉक पे ले जाना, एक्सरसाइज करना, जो उसकी बॉडी बॉडी को नीड है एक्सरसाइज की वो पूरी करवाना। अगर आप ये सब करते हो तो डॉग को काफ़ी ज़्यादा फिट रहता है आपका डॉग और दिखने में भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगता है। बट एक ही जगह पर बांध के रखने के कारण क्या होता है, डॉग के जो पैर होता है वो पकड़ नहीं बनाते, वो उसको खेलने के लिए नहीं मिलता, प्रॉपर एक्सरसाइज नहीं होती, डॉग दौड़ता नहीं, रनिंग नहीं करता, तो उसके कारण जो है डॉग को Leg Bending की प्रॉब्लम चालू हो सकती है। ये ज़्यादा करके जो एडल्ट डॉग होते हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा देखा जाता है कि बहुत सारे लोग एक ही जगह पे रखते हैं, उसको खुला नहीं छोड़ते, तो उसके कारण वो धीरे धीरे Leg Bending की प्रॉब्लम जो है उनको आती है। अगर आपको ऐसा थोड़ा सा भी लग रहा है कि डॉग के जो लेग है वो थोड़ा सा बैंड हो रहा है या फिर नीचे से थोड़े बहुत बैंड हो रहा है, पिछला वाला पैर बैंड हो रहा है, तो तुरंत ही डॉक्टर के पास जाके आप जो है उसका solution करना चालू कर दीजिएगा। जो नेक्स्ट रीज़न है ये काफ़ी ज़्यादा गाइस कॉमन रीज़न है और जो 90 परसेंट चांसेस है कि इसका कारण है जो leg bending जो है प्रॉब्लम चालू होती है। आजकल के घर के लोगों के घर के अंदर जैसे कि आप देख सकते हैं मार्बल की स्टाइल जैसे आपको देखने को मिलता है, जो स्टाइल से काफ़ी ज़्यादा चमकती है, काफ़ी ज़्यादा घर को खूबसूरत बनाती है, बट वही डॉग को जो लेग को जो पकड़ करने में काफ़ी ज़्यादा मदद नहीं करती। जैसे कि आपका डॉग यहाँ से वहाँ जाता है, टाइल्स पे खेलता है, घूमता है, दिन भर वो सुबह से लेकर शाम तक टाइल्स के ऊपर रहता है, तो टाइल्स के क्या होता है कि पकड़ नहीं बनाती डॉग के पैर के ऊपर और जो सारा का सारा वेट है वो तो पैर के बीच में आता है और धीरे धीरे आपका डॉग का जो पैर है वो लेग बेंड चालू होने लगता है। जैसे पिछला वाला पैर हो गया, आगे वाला पैर हो गया, तो धीरे धीरे leg bending की प्रॉब्लम चालू होती है। अगर आपके घर में ऐसी मार्बल की टाइल्स है या फिर टाइल्स है, कोई भी टाइल्स रखते हैं आप घर के अंदर, तो आप क्या करिएगा उसके ऊपर एक कंतान जैसे कि कुछ कपड़ा है, चद्दर वगैरह आती है बड़ी बिछाने वाली झाड़ी, वो आप उसको डाल के रखिएगा ताकि डॉग को पकड़ वहाँ पे मजबूत रहे और आपका डॉग के जो leg bending की प्रॉब्लम है वो ना हो। चाहे तो आपका जो जहाँ पे डॉग बैठता है वहाँ पे भी आप ऐसे चद्दर या कपड़ा बड़ा डाल के रख सकते हैं घर के अंदर। बस वो चादर ज़्यादा से ज़्यादा आपको तीन सौ चार सौ रुपये का खर्चा आएगा वही, बट डॉग के जो पैर है काफ़ी ज़्यादा अच्छे रहेंगे। तो ध्यान रखना ऐसे मार्बल वाली स्टाइल से या फिर कोई भी ऐसी टाइल्स होती है जिसके ऊपर डॉग को ज़्यादा मत रखिएगा, ज़्यादा चलने मत दीजिएगा, जिसके कारण leg bending की प्रॉब्लम आपके डॉग को ना हो। अगर आपके पपी में या फिर डॉग के अंदर आपको थोड़ा भी लग रहा है कि जो पैर है वो बैंड होना चालू हो रहे हैं, तो तुरंत ही डॉक्टर के पास जाके ट्रीटमेंट कराइएगा। ट्रीटमेंट में बहुत कुछ हो सकता है, जैसे कि डाइट में आपको चेंजेस करवाने सकते हैं, दवाई आपको लिख के देंगे। उसके साथ साथ कभी कभार जो पपी एज होती है उसमें क्या होता है, पैर बैंड होना चालू होते हैं, तो जो स्टार्टिंग जो एज होती है तब तो धीरे धीरे वो क्या होता है स्टेज के हिसाब से डॉक्टर क्या करते हैं वहाँ पे जो है टेपिंग कर देते हैं पैर के ऊपर। तो टेपिंग से भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं कि डॉग के पैर जो है अच्छे से ठीक हो जाए। उसके साथ साथ आपको क्या करना है, जैसे ग्राउंड हो गया, मिट्टी वाला ग्राउंड हो गया, गार्डन में हो गया, वहाँ पे आपको डॉग को ले जाना है। उसके कारण वो पकड़ है वो अच्छे से उसकी पकड़ मजबूत बनी रहेगी और जो जो फोर्स आता है जो बीच में डॉग के पैर के अंदर वो नहीं आएगा और आपके डॉग की जो leg bending की प्रॉब्लम है वो भी धीरे धीरे सॉल्व होने लगेगी। तो जितना हो सके उतना ग्राउंड के अंदर ले जाइएगा, मिट्टी वाला हो वहाँ पे ले जाएगा तो ज़्यादा अच्छा है। बट ध्यान रखना आपको डॉक्टर के पास जाके ट्रीटमेंट आपको ज़रूर से करना है। घर पे आप जितना हो सके उतना करिएगा, बाकी डॉक्टर के पास तो आपको ज़रूर से ले जाना है। तो आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में बताना, वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करना।